नमस्कार दोस्तों, तो कैसे हैं आप लोग। सबसे पहले मैं आपको एक एनालिटिक्स दिखाना चाहता हूं अपना यूट्यूब। ये मेरा स्टूडियो है, आप देख सकते हैं यहाँ पर यूट्यूब स्टूडियो है मेरा। ये जो अगर सौ लोग मेरे वीडियोस को देखते हैं तो उसमें सिर्फ तैंतीस परसेंट सब्सक्राइब्ड है, बाकी जो नॉन सब्सक्राइब्ड लोग हैं वो छियासठ परसेंट है, मतलब मोर और लेस सड़सठ परसेंट है। तो मेरी एक रिक्वेस्ट है आप सभी लोगों से जो चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते हैं, वीडियो को देखते हैं, अगर आपको थोड़ा सा भी वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज हम्बल रिक्वेस्ट है, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। उससे मेरे को बहुत ज्यादा मोटिवेशन मिलती है और ज्यादा वीडियो बनाने की। ठीक है, अब अपन लोग शुरू करते हैं आज का वीडियो। आज का टॉपिक क्या है? आज का टॉपिक है कि एच बारह के लिए मेरे पास बहुत सारी मेल आई इस बार भी, तो उन सब में क्या हुआ है कि सब लोगों का लॉस हुआ। किसी का सात सौ रुपए, किसी का बारह सौ रुपए, किसी का ग्यारह सौ रुपए, किसी का आठ सौ रुपए, ऐसे करके लॉस हुआ। तो वो लोग क्वेरी पूछते हैं अपनी। अब सबसे बड़ी बात मैं आपको बताता हूं कि आज अपन लोग इस पे चर्चा करेंगे कि वो लॉस होता क्यों है एच बारह में। अब वो क्यों की जड़ को थोड़ा सा पकड़ना है और उसको पकड़ने के बाद फिर हमें जब अगली बार एच बारह अगर करेंगे तो हम उस छोटी सी चीज है, बिल्कुल छोटी सी चीज है, हम उसको ध्यान में जरूर रखेंगे। ठीक है ना। अब देखिए यहां पर क्या है कि सबसे पहले तो आपको यह देखना है कि जब भी आप प्रीमियम को बाय कर रहे हैं, क्योंकि आप दोनों तरफ बाय कर रहे हैं, तो सबसे पहले आपको यह देखना है, यह समझना है कि वो जो प्रीमियम, जो कॉल और पुट जो अपन लोग बाय कर रहे हैं ना, उसके अंदर इंट्रिंसिक वैल्यू कितनी है, मतलब उसके अंदर माल कितना, उसके अंदर चिप्स कितना है और हवा कितनी है उसके अंदर। तो अपन लोगों को यह ध्यान में रखना बहुत जरूरी है, कैलकुलेट करना बहुत जरूरी है। वो क्यों जरूरी है? अगर उसमें हवा और चिप्स का अगर रेशो फिफ्टी फिफ्टी परसेंट है, सपोज मैं कहता हूं कि डेढ़ सौ रुपए का स्ट्राइक प्राइस है, हमने डेढ़ सौ रुपए का कॉल खरीदा, डेढ़ सौ रुपए का पुट खरीदा, सिर्फ एग्जांपल के लिए मैं बता रहा हूं। तो टोटल हमने जो प्राइस पे किया, जो हमने प्रीमियम पे किया, वो किया हमने तीन सौ रुपए। और अगर उसमें फिफ्टी परसेंट का उसका इंट्रिंसिक वैल्यू है, माने डेढ़ सौ रुपए उसका इंट्रिंसिक वैल्यू है, डेढ़ सौ रुपए उसका टाइम वैल्यू है। और अगर मार्केट हमारे स्पॉट प्राइस के ऊपर ही क्लोज हुआ जो हमने बाय किया था, तो उसमें क्या होगा कि सिर्फ और सिर्फ जो टाइम वैल्यू होगा वो सिर्फ माइनस होगा, जो उसका इंट्रिंसिक वैल्यू, जो उसका चिप्स होगा वो वैसे का वैसे ही खड़ा रहेगा। तो मतलब वहां पर क्या होगा, हमारा डेढ़ सौ रुपए का लॉस होगा और डेढ़ सौ रुपए हमारा सेव रहेगा। तो हमें सबसे पहले यह ध्यान में रखना होगा कि जब भी भी हम अपने स्ट्राइक को सिलेक्शन कर रहे हैं तो हमें उसमें यह ध्यान रखना होगा कि उसके अंदर टाइम वैल्यू कितनी है और इंट्रिंसिक वैल्यू कितनी है और टाइम वैल्यू कितनी है। अगर उसमें सिर्फ और सिर्फ टाइम वैल्यू रहेगी तो वो डेफिनेटली वो सौ परसेंट हंड्रेड परसेंट वो आपको लॉस होगा, क्योंकि वो जितने भी जो प्रीमियम आपने पे किया है वो टोटल टाइम वैल्यू है, वो सिर्फ उम्मीद का पैसा है और वो सिर्फ एक लॉटरी टिकट टाइप की है और वो डेफिनेटली वो जीरो हो जाएगा।
अब टाइम वैल्यू जो इंट्रिंसिक वैल्यू निकालने का फार्मूला बड़ा ही सिंपल है, यहां मैंने लिख भी दिया है, ये अभी कॉल साइड का मैंने लिखा है और पुट साइड का इसका उल्टा होता है। जो करंट स्पॉट प्राइस चलेगा उसमें से माइनस करोगे अपने स्ट्राइक प्राइस को, तो जो पैसा जो निकलेगा, तो वो जो निकलेगा वो जो निकलेगा आपका इंट्रिंसिक वैल्यू। मैं एक छोटा सा एग्जांपल और दे देता हूं आपको कि सपोज अभी पैंतीस हजार जो है सो स्पॉट प्राइस है, ठीक है ना, इक्वल टू पैंतीस हजार। अपन लोगों ने एक सी बाय किया, कितने रुपए का सी बाय किया हमने पैंतीस हजार सौ का, ठीक है, और ये हमने बाय किया सपोज सौ रुपए का। तो अब इसका जो है, अब इसका जो है सो इसमें अगर हम ये निकालना चाहें कि इसमें हवा कितनी है, चिप्स कितना है और हवा कितनी है, तो वो कैसे निकालेंगे हम? वो ऐसे निकालेंगे कि पैंतीस हजार में से जो हमारा स्पॉट प्राइस है उस स्पॉट प्राइस के अंदर से हम पैंतीस हजार सौ को माइनस करेंगे, तो यहां पर जो डिफरेंस आएगा सौ रुपए का आएगा, ठीक है ना, और सौ रुपए का हमारा जो है स्ट्राइक प्राइस है। तो इसका क्या मतलब है कि वो टोटल हमारा इंट्रिंसिक वैल्यू है, इसके अंदर चिप्स सौ रुपए का है और हवा जो है सो जीरो है। समझ गए? मतलब हमें अपने स्पॉट प्राइस से पैंतीस हजार में से हम माइनस करेंगे पैंतीस हजार सौ को, जो हमारा अंडरलाइंग एसेट है, जो हम खरीद रहे हैं। तो इसके अंदर क्या होगा कि जो भी इसका प्राइस निकलेगा, जो भी इसका वैल्यू निकलेगा, वो हमारा इंट्रिंसिक वैल्यू हुआ। अगर वो बिल्कुल सौ रुपए निकलता है, जैसे सौ रुपए का हमने ये बाय किया और सौ रुपए ही हमारा जो है सो ये इसका डिफरेंस निकला, इसका मतलब यह है कि इसके अंदर टाइम वैल्यू है ही नहीं, मतलब जीरो है ये। तो इसका मतलब यह है कि अगर अगर पैंतीस हजार सौ के ऊपर मार्केट क्लोज कर गया तो हमें कोई लॉस नहीं होगा। दूसरा एग्जांपल दे देता हूं, सपोज अब इसको मानते हैं सौ तो नहीं होता है, हम दो सौ रुपए मान लेते हैं, ठीक है। तो हमने पैंतीस हजार में से पैंतीस हजार सौ को माइनस किया तो डिफरेंस आया हमारा सौ रुपए, जो हमारा सौ रुपए इंट्रिंसिक वैल्यू हुआ। उसके बाद जो हमने प्रीमियम पे किया उसमें से हम अपने इंट्रिंसिक वैल्यू को माइनस कर देंगे। तो हमने दो सौ रुपए में से अगर सौ रुपए को माइनस किया तो यहां हमारा सौ रुपए हवा निकल गई। अब यहां पर क्या होगा कि अगर मार्केट पैंतीस हजार सौ के ऊपर क्लोज हो गई, ठीक है, उसने हमारे जो स्ट्राइक प्राइस है उसके नीचे क्लोजिंग अगर नहीं दिया तो हमें क्या होगा कि सौ रुपए का हमें लॉस हो जाएगा और सौ रुपए हमारे जो, क्योंकि वो चिप्स है वो इंट्रिंसिक वैल्यू है, वो बची रह जाएगी। तो आपको जो है तो सिर्फ और सिर्फ ये ध्यान रखना है, वो ध्यान ये रखना है कि आपको हमेशा ऐसा स्ट्राइक वो जब भी भी खरीदें तो उसमें आप ध्यान रखिए कि उसके अंदर आपका इंट्रिंसिक वैल्यू कितना है और टाइम वैल्यू कितना है। अगर वो बराबर नहीं है, माने अगर उसमें सिर्फ और सिर्फ इंट्रिंसिक वैल्यू है तो आपको टोटल लॉस है।
ठीक है ना। और हमेशा मैं कहता हूं, वैसे मैं बिल्कुल रिकमेंड नहीं करता ऑप्शन बाइंग। और दूसरी बात मैं बताता हूं, अगर आपको एच बारह करना भी है कोई दिक्कत नहीं है, मगर उसको कोशिश करिए कि उसको जब करिए जब विक्स बीस के ऊपर हो। अगर वो बीस के नीचे है या फिर वो माइनस में आ रहा है, माने अगर वो दो या तीन परसेंट अगर वो लॉस माइनस में चल रहा है, तो उस समय थोड़ा सा अगर नहीं करेंगे, बचेंगे, तो उसमें चांसेस है आपके कि आपके लॉस, मतलब वो लॉस नहीं होगा आपका अगर बीस से ऊपर है तो। क्योंकि मार्केट अगर बीस से ऊपर है इसका मतलब वो ट्रेंडिंग हो सकती है आप लंच के बाद, और अगर वो कंटिन्यूअसली अगर माइनस हो रहा है ना, तो वो फिर ट्रेंडिंग होने के चांसेस उसके कम हो जाते हैं। प्रीमियम तो कम मिलेगा आपको, अगर विक्स बढ़ जाएगा तो प्रीमियम थोड़ा ज्यादा मिलेगा, मगर जब प्रीमियम ज्यादा मिलेगा तो उसमें फायदा क्या होता है कि मार्केट अपन लोगों को प्रीमियम पे करने से दिक्कत नहीं है, अपन लोगों को दिक्कत है कि मार्केट साइडवेज ना हो जाए। साइडवेज हो जाती है तो वो दोनों तरह के प्रीमियम खा जाएगा, और अगर मार्केट ट्रेंडिंग हो जाएगी तो कम से कम एक तरफ का पैसा तो मिलेगा। तो वो पॉइंट है यहाँ पर। तो आप थोड़ा सा जब भी ये एच बारह करें तो इस चीज का जरूर ध्यान दें कि उसमें हवा कितनी और चिप्स कितना है। ओके दोस्तों, तो इस वीडियो के लिए इतना ही, धन्यवाद।